Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, जैसा कि आप देख सकते हैं मैं गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज खंडवा की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूं, जिसकी ऑफिशियल वेबसाइट ऊपर चेक कर सकते हैं G M C Khandwa dot O R G, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। तो friends, government medical college Khandwa की तरफ से आप लोगों के लिए एक और वैकेंसी की नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दी गई। एक और वैकेंसी जो है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज खंडवा की तरफ से यहाँ पर आ चुकी है। तो फ्रेंड्स, पूरी अपडेट हम आपको यहाँ इस वीडियो में प्रोवाइड करेंगे, बताएंगे कौन सी वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है, नंबर ऑफ पोस्ट कितने, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, कब तक अप्लाई करना है इन और एप्लीकेशन फ़ीस वगैरह क्या रहेगी, सैलरी क्या रहेगी, इन सब की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गया हूँ। यहाँ पे इसकी सबसे ऊपर जैसे डाउनलोड सेक्शन में जाएंगे, डाउनलोड के सेक्शन में आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर ही नोटिफिकेशन यहाँ पे दी गई है, विज्ञप्ति यहाँ पे जारी की गई है और डेट आप देख सकते हैं तेईस मई दो हज़ार तेईस की ये अपडेट है, तेईस पाँच दो हज़ार तेईस की। तो यहाँ से इस नोटिफिकेशन को हम डाउनलोड कर लेते हैं। नोटिफिकेशन यहाँ से डाउनलोड करने के लिए जैसे क्लिक करेंगे तो आपके लिए यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने नोटिफिकेशन डाउनलोड कर रखी है, तो यहाँ से इसको हम ओपन कर लेंगे। अब नोटिफिकेशन यहाँ पे आपका पीडीएफ फॉर्मेट में ओपन हो जाएगा। विज्ञप्ति यहाँ पे ओपन हो चुकी है और ये देख सकते हैं नंद कुमार सिंह चौहान शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय खंडवा से ये नोटिफिकेशन जारी की गई है। इसका जो लेटर क्रमांक संख्या वो यहाँ पे दिया गया फोर टू फोर जीरो और इसकी जो डेट है आप देख सकते हैं तेईस पाँच दो हज़ार तेईस यानी कि तेईस मई को नोटिफिकेशन जारी की गई। क्या विज्ञप्ति यहाँ पे जारी की गई है, क्या नोटिफिकेशन जारी की गया है, कौन सी एडवर्टीजमेंट यहाँ पे जारी किया गया, इसकी इन्फॉर्मेशन नीचे दी गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिटेल में यहाँ पे दिया गया है कि शैक्षणिक आदर्श सेवा नियम दो हज़ार अट्ठारह के अंतर्गत नंद कुमार सिंह चौहान शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय खंडवा के अधीन नवीन अनुसूची दिनांक ग्यारह चार दो हज़ार बाईस के अनुसार विभिन्न विभाग में रिक्त पदों की पूर्ति की जाना है। इस हेतु आवेदन पत्र दिनांक पाँच छः दो हज़ार तेईस शाम साढ़े पाँच बजे तक आमंत्रित किए जाते हैं। तो यहाँ पर आवेदन कब तक आपको भेजना है, पाँच छः यानी कि पाँच जून तक आप आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। पाँच जून दो हज़ार तेईस तक आवेदन यहाँ पर किए जा सकते हैं। अब आवेदन का प्रारूप जो है वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। अभी इस नोटिफिकेशन में भी आपको ऑफिशियल जो है जो आवेदन का प्रारूप है वो भी आपको इसी नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगा। तो वो आपको यहाँ पे नीचे देखने को मिलेगा। उससे पहले पूरी जानकारी यहाँ पर ले लेते हैं। फिर यहाँ पे जो सेकंड पॉइंट लिखा हुआ है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया हुआ आवेदन पत्र डाक द्वारा अथवा व्यक्तिगत रूप से dean and CEO Nand Kumar Singh Chauhan government medical college Khandwa के कार्यालय में जमा कराए जा सकते हैं एवं अपना पूर्ण रूप से निर्धारित प्रारूप में भरा हुआ आवेदन पत्र समस्त दस्तावेजों सहित स्कैन कराकर नंद कुमार सिंह चौहान चिकित्सा महाविद्यालय खंडवा स्थापना शाखा की ईमेल आईडी E S T T first second class at the rate Gmail dot com पर भी भेजा जाना अनिवार्य है। तो यहाँ पर आपको बताया गया है, जो आप आवेदन यहाँ पे भरेंगे उस आवेदन को जो है आप वहाँ पे डाक द्वारा भेज सकते हैं या फिर आप वहाँ पे सेल्फ जाकर भी सबमिट कर सकते हो, खुद से भी जाकर सबमिट कर सकते हैं या डाक द्वारा भी भेज सकते हैं। और कहाँ पे भेजना है, dean and CEO Nand Kumar Singh Chauhan government medical college Khandwa में आपको ये आवेदन पत्र जमा कराना है। अब दूसरी चीज़ यहाँ पे एक और इसमें चीज़ बताई गई है कि इतना तो करना ही करना है आपको, इसके साथ साथ आपको जो भी आपका ये फॉर्म भरा जाएगा, आवेदन पत्र भरेंगे, उसमें सारे डॉक्यूमेंट जो लगाएंगे उसको स्कैन कर लेना है और स्कैन करके जो है जो ईमेल आईडी यहाँ पे दी गई है इस ईमेल आईडी पर उसको भेजा भी जाना अनिवार्य है और इस ईमेल आईडी पर आपको भेजना भी अनिवार्य है। अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। ये हो गया सेकंड पॉइंट। फिर थर्ड पॉइंट यहाँ पे जो दिया गया है देख सकते हैं, दिया गया आवेदन पत्र के लिफाफे पर स्पष्ट रूप से शैक्षणिक संवर्ग हेतु तो आवेदन एवं विषय तथा आवेदित पद का नाम और आरक्षित अनारक्षित श्रेणी का उल्लेख अनिवार्य रूप से करें। किसी भी स्थिति में निर्धारित तिथि एवं समय के पश्चात प्राप्त होने वाले आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। यानी कि जो भी आवेदन आप भेज रहे हैं उसका जो इन्वलप होगा, जो जिस लिफाफे में भर रखकर आप आवेदन पत्र भेजेंगे, उसमें जो है शैक्षणिक संवर्ग हेतु आवेदन एवं विषय तथा आवेदित पद का नाम जरूर लिखें और साथ में आरक्षित श्रेणी से है या अनारक्षित श्रेणी से इसका भी उल्लेख जो है करें। और लास्ट डेट के बाद जो आवेदन प्राप्त होंगे उस पर किसी प्रकार का कोई विचार नहीं किया जाएगा। तो ये तो हो गए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब चलते हैं यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई है, कौन सी वैकेंसी है, इसकी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं वैकेंसी टेबल की ओर। तो यहाँ पर जो वैकेंसी निकाली गई है आप देख सकते हैं, शैक्षणिक आदर्श सेवा नियम 2018 के अंतर्गत नंद कुमार सिंह चौहान शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय खंडवा के अधीन पदोन्नति नवीन अनुसूची दो कॉलम दो टिप टू के अनुसार निम्नलिखित रिक्त पदों की पूर्ति सीधी भर्ती द्वारा किया जाना है। इस हेतु निर्धारित प्रपत्र में आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। अब यहाँ पे कौन कौन सी वैकेंसी है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं वैकेंसी जो निकाली गई है आपकी वो है प्राध्यापक की वैकेंसी यानी कि प्रोफेसर की वैकेंसी, सह प्राध्यापक यानी कि एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी, एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी है और सहायक प्राध्यापक यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। अब यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई है वो किस विभाग के अंतर्गत निकाली गई है, जो वैकेंसी निकली है वो रेस्पिरेटरी मेडिसिन के अंतर्गत आप देख सकते हैं प्राध्यापक की कोई वैकेंसी नहीं है, सह प्राध्यापक की भी कोई वैकेंसी नहीं है और सहायक प्राध्यापक के अंतर्गत एक वैकेंसी यहाँ पर यूआर कैटेगरी में निकाली गई है। उसके बाद एनेस्थीसिया डिपार्टमेंट के अंतर्गत जो वैकेंसी निकाली इसमें प्राध्यापक की एक वैकेंसी यानी कि प्रोफेसर की एक वैकेंसी है यूआर कैटेगरी में। जो एसोसिएट प्रोफेसर उसकी यूआर में एक है और एसटी में एक है।
असिस्टेंट प्रोफेसर की एक यूआर में है, एक एससी में है और एक एसटी में वैकेंसी है। फिर रेडियो डायग्नोसिस की वैकेंसी निकाली गई है, प्राध्यापक की यानी कि प्रोफेसर की एक वैकेंसी है, सह प्राध्यापक की एक वैकेंसी यूआर में है और जो सहायक प्राध्यापक है उसकी भी एक वैकेंसी यूआर कैटेगरी में यहाँ पे निकाली गई है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल जो वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है, आप देख सकते हैं प्राध्यापक की दो वैकेंसी है, सह प्राध्यापक की यहाँ पे तीन वैकेंसी हैं टोटल और सहायक प्राध्यापक की पाँच वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई हैं। तो यहाँ पे ये जो वैकेंसी निकाली गई उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बाइफर्केशन कर दिया गया है, कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई हैं। तो ये वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हो गई। उसके बाद यहाँ पे जो सैलरी रहेगी इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई। तो सैलरी आप देख सकते हैं प्राध्यापक की एक लाख चौलीस हज़ार दो सौ, सह प्राध्यापक की एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ और सहायक प्राध्यापक की अड़सठ हज़ार नौ सौ रुपये वैकेंसी यहाँ पे रहेगी। सातवें वेतनमान के अनुसार यहाँ पे वैकेंसी रहेगी। आयु सीमा की बात करें तो प्राध्यापक के लिए पैंतीस वर्ष में रखी गई न्यूनतम, सह प्राध्यापक एसोसिएट के लिए तीस वर्ष और असिस्टेंट के लिए पच्चीस वर्ष यहाँ पे रखी गई, मिनिमम एज लिमिट यहाँ पे रखी गई है। तो ये तो हो गई वैकेंसी जो है वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन, क्वालिफिके उसके बाद सैलरी और जो है आपकी न्यूनतम एज लिमिट जो क्या रखी गई वो। उसके बाद अर्हताएँ क्या क्या रहेंगी वो अर्हताएँ यहाँ पे दी गई हैं, ये आपके पास सारी अर्हताएँ होनी चाहिए, इसको एक बार आपको रीड कर लेना है। फिर निरर्हताएँ क्या है इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है, सभी चीज़ें यहाँ पे क्लियरली आपको बता दी गई हैं। फिर इंपॉर्टेंट टिप्स यहाँ पे दी गई हैं। अब ये जो वैकेंसी निकाली गई है आप इस को यहाँ पे बता दें कि यहाँ जो इसकी लास्ट डेट है वो पाँच छः दो हज़ार तेईस है और किस पद हेतु आवेदन कर रहे हैं उसके लिए आवेदन पत्र का प्रारूप यहाँ पे दिया गया है। नवीनतम फोटो यहाँ पे आपको लगाना है। पुरुष महिला जो भी कैंडिडेट्स हैं अपना आवेदन कर सकते हैं। फिर क्वालिफिकेशन यहाँ पे आपको फिल करनी है कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, सारी डिटेल्स क्वालिफिकेशन यहाँ पे आपको फिल करनी होंगी। आप देख सकते हैं काफ़ी लंबा यहाँ पे आवेदन पत्र का प्रारूप है, इसमें आपको सारी चीज़ें फिल करनी होगी। काफ़ी चीज़ें यहाँ पे मांगी गई हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसको आप अच्छे से रीड कर लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं संलग्न प्रमाण पत्रों की संपूर्ण सूची क्या क्या रहेगी, तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं। इसमें साफ साफ दिया गया है कि first M B B S, B D S, M S C marksheet होनी चाहिए, सेकंड एम बी बी एस, तो सारी चीज़ यहाँ पर आपको दिया गया। तो इसी के अकॉर्डिंग आपकी क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। तो यहाँ पर ये आवेदन पत्र का प्रारूप भी दिया गया है, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। जितने भी जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल और इच्छुक हों अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर दें। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, अच्छी सैलरी है और यहाँ पर इसका आवेदन पत्र का प्रारूप भी नीचे दिया गया है, तो आप उसको देख लें और इसको फिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये पूरी अपडेट मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर कर दी है। आई होप ये वीडियो आप सभी कैंडिडेट्स के लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।